देखो इसमें याद करने वाली बात क्या है कि <clears throat> जिस तरह से cathode rays nature of material पर डिपेंड, मटेरियल ऑफ इलेक्ट्रोड पर डिपेंड नहीं करता और नेचर ऑफ गैस पर डिपेंड नहीं करता, लेकिन एनोड रेज क्या करता है कि ये डिपेंड करता है। मीन्स हम क्या लिख सकते हैं <clears throat> कि anode rays, anode rays depends upon, depends upon what? First, material of, material of electrodes, electrodes and second nature of gases. अगर अलग तरह की गैस भरी जाएगी तो एनोड रेज डिफर टाइप का होगा। मटेरियल ऑफ इलेक्ट्रोड्स अगर बदल दिया जाए एनोड रेज का नेचर बदल जाएगा। ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जिसे आपको याद रखने होंगे, this one and this one. ये दोनों रेज, ये दोनों प्रॉपर्टी कैथोड से डिफर करती है। अब हम लोग डिस्कस करते हैं इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के चार्ज के बारे में। तो देखो, mass, <clears throat> mass of electron, mass of electron कितना होता है? 9.1 into ten to the power minus thirty one K G. अब अगर बात करें कि mass of, mass of proton, mass of proton कितना होता है? 1.67 into ten to the power minus twenty seven K G. अगर इन दोनों को रिलेट किया जाए, अगर इन दोनों को रिलेट किया जाए मास ऑफ इलेक्ट्रॉन और मास ऑफ प्रोटॉन को, तो ये कितना आएगा? <clears throat> Mass of proton, mass of proton is equal to 1840 times of mass of electron. ये आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना होगा, ये रिलेशन आपको याद होना चाहिए। Mass of proton is equal to 1840 into mass of electron. This one, this one and this one, most important, you have to remember. अब अगर बात करें charge of electron, charge of electron, charge of electron कितना होता है? चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन को अगर हम डिनोट किससे करते हैं? ई से। या इस चैप्टर में जब जब हम ई का इस्तेमाल करेंगे इसका मतलब है charge of electron. E minus means electron, this E means charge of electron. ये कितना होता है? 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. अगर बात करें चार्ज ऑफ प्रोटॉन तो ये कितना होता है? 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. आप कहोगे कि दोनों तो सेम है, फिर डिफरेंस क्या है? जब हम इलेक्ट्रॉन के चार्ज को लिखेंगे तो इसकी वैल्यू हम माइनस में रखते हैं और इसकी वैल्यू हम किसमें लिखते हैं? प्लस में लिखते हैं। ये आपको याद होना चाहिए। Is that clear? Okay.